हेलो एव्रिवन मैं मिनी कृष्णा आपके सामने अपन वसंत का 12 चेप्टर कंचा ठीक है इसके बारे में देखेंगे ये कहानी है छोटे बच्चे अप्पु की और ये इसके लेखक जो है जो पद्मनाभन है वो की मल्यालम के लगू कथा के बहुत ही प्रसिद लेखक है और ये ही मल्यालम की हिंदी में डबिंग की गई है जो कि कंचा के अपन माध्यम से अपन इसमें लेशन में देखेंगे तो ये क्या है वहा नीम के पेडों की घनी चाओं से होता हुआ आपने बच्चों सियार और कवे की जो कहानी है कि कवा किस तरह से करकश आवाज में बेठकर उपर कयों काओं करता है और सियार उसकी करकश आवाज नीचे से खड़े होके सुनता है तो उसको लगता है कि स्लेट कभी छोटी शीसी से टकराती तो कभी पैंसिल से अब पहले के जमाने में क्या होता था कि जब इस्कुल जाते थे तो स्लेट और पैम उससे लिखना पड़ता था और शीशी रेती थी छोटी पानी की जिसे कि स्लेट को साफ किया जाता था तो वो सारा सामान उस बच्चे के बैग में हिल डूल रहा था लेकिन उसको कोई भी एहसास नहीं हो रहा था और क्या हो रहा था मगर वह ना कुछ सुन रहा था ना कुछ देख रहा था उसका पूरा ध्यान कहानी पर केंद्रित था कैसी मज़्यदार कहानी कवे और सियार की सियार कववे से बोला प्यारे कववे एक गाना गावना तुम्हारा गाना सुनने के लिए तरस रहा हूँ अब सियार कितना चाला था उसने क्या देखा कि कववे के मुँ में रोटी का टुकडा है तो वो केसे भी करके रोटी उससे छीन ले तो वो उसको लालज देता है कि तुमारी आवाज कितनी मधूरे तुम कितना मीठा गाते हो और उसको लालज देता है और बहुत अच्छे अच्छी बातें करता है उससे तो वो काव काव के आवाज जैसे ही शुरू करता है और उसक से जब निकला, तो कोवे ने गाने के लिए मूँ खोला, तो रोटी का टुकड़ा जमीन पर गिर पड़ा, सियार उससे उठा कर 9211 हो गया, भाग गया, वह जोर से हसा, बुद्धु कोवा, है ना, सभाविक है कि वो बुद्धु था, उसको जरासी लालच दी और लालच में आके उसने अपना मुँ खोला, मुँ खोलते ही उसका जो रोटी का टुकड़ा था, वो क्या है, जमीन पर आगिरा, जिससे कि क्या है, रोटी जमीन पर गिर गई और सियार उस रोटी के टुकड़े को लेकर 9211 हो गया, वह चलते-चलते दुकान के सामने पहुँचा, वहा ये सारे खाने की वस्तुएं भी थी, लेकिन वो बच्चा था, उसकी नजर उनमें से किसी पर नहीं पड़ी, क्यों देखे? उसके पिताजी उसे ये चीज़े बराबर ला देते थे, means उसको ये खाने की वस्तुएं का किसी भी तरह से कोई भी लालच नहीं था, क्यों? क्य क्या होता है? फिर भी एक नए जार ने उसका ध्यान आकरश्ट किया, वो कंधे से लटकते बस्ते का फीता एक तरफ नटाकर उस जार के सामने खड़ा, टुकुर टुकुर ताकता रहा, स्वभाविक है कि जब बच्चे नहीं अस्तु देखते हैं, तो उनका ध्यान उसकी तरफ ज्यादा आकरश्ट होता है, तो उसी तरह से अप्पु भी वो कंचे को जब उसने देखा, तो उसका पूरा ध्यान उस कंचे की और आकरश्ट हो गया, और टुकुर टुकुर देखता है, नया नया लाकर रखा गया है, उससे पहले उसने वह चीज वहाँ पर उस अब तर ये कहां थे, मिन्स वहाँ पे उस दुकानदार ने नहीं वस्तु ये जो कंचा है वो लाकर रखा था, बाकी पहले वो खाने पीने की वस्तु ही लाकर वहाँ उस दुकान पर रखता था, अब दुकानदार ने दिखाने के लिए बाहर रखा होगा, उसके देखते जार बड़ा होने लगा, कैसे बड़ा होने लगा जार, क्या अपने आप से होने लगा, नहीं, अप्पू क्या कर रहा था, कल्पता में खो गया था, उस जार में, जार के माध्यम से अपनी कल्पता में वह खो गया था, और खोने के बाद में उसने क्या देखा, वह आस्मान स बड़ा हो गया तो वह भी उसके भीतर आ गया वहाँ पर कोई लड़का तो नहीं था फिर भी उसे वहीं पसंद थी छोटी बहन के हमेशा के चले जाने के बाद वह अकेली खिलता था अब सबसे बड़ी दुख की बात यह थी कि अप्पू के साथ खेलने वाला उसकी घर में क तो वह कंचे चारों तरह बिखेलता मजे में खेलता रहता तभी एक आवाजाई लड़के तो उस जार को नीची गिरा देगा अब सवभाविक है कि जब हम बाजार जाते हैं कुछ सामान खरीदने और हम उस वस्तु को नहीं ले रहे हैं वहीं पर खड़े-खड़े देख हैं और उस वस्तु को नहीं ले रहे हैं तो दुकांदा स्वभाविक है अपन से गुस्ता हो जाएगा नाराज हो जाएगा चिड़ जाएगा क्यों और दूसरी बात कि वह कांच की भरनी थी अगर जरासी भी गल्ती से उसके हाथ लग जाते तो वह नीचे गिर जाती और न करने वहां है वह और बुड़ा दुकांदार अब दोनों ही हैं वहां प्याप्पू और दुकांदार दुकांदार के चेहरे पर कुछ चिड़ चिड़ा हट थी क्यों थी चिड़ चिड़ा हट क्योंकि वहां खड़ा देख रहा था वो कोई सा वस्तु नहीं खरीद रहा थ हावी और नहीं वी इसका मेनिंग तो इसके बाद में सवाल खूब रहा क्या उसे कंचा चाहिए क्या चाहिए उसे खुद मालूम नहीं है मिस बच्चा भी कंफ्यूज था इतनी सारी नई वस्तुएं देखा तो उसको भी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करें और क्या ना करें तो उसने कंचे को छुकर देखा, जार को छुने पर कंचे का सपर्श करने का अहसास हुआ, अब जब उसने जार खोला और उसने कंचे को टच करा, तो उसको अहसास हुआ कि कितने अच्छे कंचे हैं, अगर वह चाहता तो कंचा ले सकता था, लिया होता तो, इस्कूल की स्वाभाविके की पेले अटा था कि जो लेट आता था उसको पीछे की सीड दी जाती थी बैठने को उसी तरह से अप्पु को भी उस दिन लेट होने के कारण पीछे बैठना पड़ा और इसलिए हुँआ चुप्चा पीछे कीโज जाकर बेढ़ गया सब अपनी अपनी जगह पर हैं, रामान अगली बेंच पर, मतलब और भी क्लास में जो बच्चे हैं, सबका जिक्र किया गया है, इसमें रामान है, मली का है, जोर्ज है, यह सारे बच्चे वहाँ पर बेठे हुए हैं, लड़कों के भी जोर्ज ही सबसे अच्छा कंचे का खिलाडी है, अब उसने बत नहीं हो सकता, हारे हुए को अपनी बंद मुठी जमीन पर रखनी होगी, तब जॉर्ज कंचा चला कर बंद मुठी के जोड़ों की हड़ी तोड़ेगा, अब यह बच्चे की तारिफ की गई है, कि जॉर्ज नाम का जो बच्चा था, वो बहुत अच्छा खेलता था, लेकि उसने हडबडी में पुस्तक खोल कर सामने रख ली, अब जैसे तेसे मास्टर जी आये क्लास में, तो उसने हडबडी में, जल्दी में, बुक तो खोल की रख दी, लेकिन ध्यान उसका सारा कहां पर है, कंचा में है, कि मेरे को दुकान छुट्टी होईगी, और मैं निकलू तो कंचा लूँगा, बस उसके दिमाग में वो ही चल रहा था, तो क्या होता है, मास्टर जी रेल गाड़ी का सबक था, रेल गाड़ी, रेल गाड़ी, प्रश्ट 37, मास्टर जी, रेल गाड़ी वाला चेप्टर पढ़ाना चाहते हैं, और प्रेश्ट नंबर भी बता रहे के लिए, कि जो मास्टर जी बोल रहे थे, कि वो अच्छे से बच्चे सुने, तो क्या होता है, आवाज में कह देते हैं, बच्चों, मैं तुमसे कईने रेल गाड़ी देखी होगी, उसे भाप की गाड़ी भी कहते हैं, भाप की गाड़ी मेंस, भाप से चलती है, क्योंकि उसका यंत्र भाप की शक्ति से ही चलता है, भाप का मतलब है, पानी से निकलती भाप, तुम लोगों के घरों में चूले में भी है, अप्पु ने भी सोचा, रेल गाड़ी, उसने रेल गाड़ी देखिए, चुक चुक, यहीं रेल गाड़ी वह भाप की भी गाड़ी का मत तो वो चेप्टर उन्होंने बहुत अच्छे से उस बच्चे को पढ़ लिया था उसने घर में तो उसको समझ में आ गया था लेकिन वो जब मास्टर जी क्लास में पढ़ा रहे थे तो उसका ध्यान बिलकुल भी मास्टर जी की और नहीं था मास्टर जी की आवाज अब कम उची थी क्यों कम उची हो गई थी क्योंकि विस बच्चे ध्यान से बात को सुन रहे थे वे रेल गाड़ी के हर एक हिस्से के बारे में समझा रहे थे पानी रखने के लिए खास जगह है इसे अंग्रेजी में बॉयलर केते हैं यह लोहे का बड़ा पीपा होता है ठीक है यह मास्टर जी बच्चों को समझा रहे हैं लोहे का एक बड़ा कांच का जार उसमें हरी लकी सफेद गोल कंची बड़े आउली जैसे जोर्ज जब अच्छा होकर आएगा मतब वो जोर्ज की तुलना कर रहा है कि जब ठीक होकर बीमार है वो घर पे है जब अच्छा होकर आएगा तो मैं उसके साथ में खेलूंगा कंच मास्टर जी क्या करते हैं कि एक चौक का टुकड़ा लेते हैं और उसकी और फेकते हैं क्यों फेकते हैं क्योंकि उसका ध्यान पड़ाई में नहीं था उसका ध्यान आकरशित करने के लिए मास्टर जी उसके चेहरे पर चौक का टुकड़ा आगे रहा अन्भों की कारण भो बोल, वह खामोश खड़ा रहा, क्या नहीं बोलेगा? मास्टर जी कहना चाहते थे कि कोन सा चेप्टर पड़ा रहे थे, उसका ध्यान आकरशिद करने के लिए उन्होंने एक चोक के टुक्डे फेक कर उसका ध्यान अपनी और आकरशिद करने के लिए ऐसा किया आगे क्या होता है वह खामोश खड़ा क्या नहीं बोलेगा वे अप्पू के पास पहुँचे सारी कच्छा सांस रोके हुए उसी तरब देख रही थी उसकी घबराहट और बढ़ गई तो क्या होता है मैं अभी किस के बारे में बता रहा था कौन पूछ रहा है मास्टर जी अप्पू से पूछते हैं कि मैं किस चेप्टर के बारे में क्या समझा रहा था आप बता हो करके तो करमट मास्टर जी उस लड़के का चेहरा देखकर समझ गए कि उसके मन में और कुछ है शायद उसने पार्ट पर ध्यान भी ना दिया हो अगर दिया है तो उसका जवाब उसके मन से बाहर ले आना है इसी में उनकी सफलता है हाँ हाँ बता डरना मत मास्टर जी ने देखा अप्पू की जवान पर जवाब था हाँ हाँ वो कापते हुए बोला अब उसके दिमाग में क्या चल रहा था मास्टर सहाब की आँखों में चिंगारिया सुलगे चिंगारिया मींस मास्टर जी को बहुत गुस्ता आया कि ये मैं इसको रेलगाडी वाला चेप्टर समझा रहा हूँ और ये कंचा कंचा कर रहा है तो अप्पू रोता हुआ बेंच पर चड़ा पड़ोसी कंचा की टीचर ने दर्वाजे से जहांकर देखा फिर सम्मिली था सी अब किसी को पनिश्मेंट मिलती है तो सारे बच्चे सवभावी के कि मजाक उड़ाते हसते हैं तो उसी तरह से उस अप्पू के साथ भी किया गया कि जब वो बेंच पर खड़ा किया गया तो सारे बच्चे उसका मजाक उड़ा के हसने लगे रोती रोते उसका दुख बढ़ता ही गया सब उसकी तरब देख देखकर उसकी हसी उड़ा रहे थे रामन मली का सब अब बेंच पर खड़े खड़े उसने सोचा दिखा दूँगा सबको जॉर्ज को आने दो जॉर्ज नहीं बुलाएगा कंचे को देख लेगा ये ललचाएंगे इतने खूबसूरत कंचे हैं हरे लकीर वाले और ये तारीब बता रहा है कि किसे कैसे कैसे रंके हैं और इसके बाद में क्या होता है कि मास्टर जी ने उस घंटे का सबक समाप्त किया क्या किसी को कोई शक है अप्पू की शंका अभी दूर नहीं हुई थी वह सोच रहा था कि जॉर्ज को साथ ले चलने पर दुकानदार कंचा नहीं देगा अगर खरीदना ही पड़े तो कितने पैसे लेंगे तो ये क्या होता है फिर वो बच्चा फिर चला की करता है कि थोड़ी देर बाद उस क्लास में प्योन जो रेता है काम करने वाले वो आता है और पूछते हैं कि कौन-कौन बच्चे फिस लेके आये हैं तो वो जाके ऑफिस में जमा कर दे तो उसके पेरेंट्स जो अत्पू के हैं वो फिस के लिए कुछ पैसे उसको देते हैं तो वो फिस ना भरके वो क्या करता है जब क्लास छूटती है तो जाके कंचे खरीदता है और कंचे खरीद के वह जाके अपने घर में उसकी माता जी को सही सही बताता है कि मैंने जो पैसे दिये थे पापा ने तो मैंने उससे क्या करा कंचे खरीद लिए और जब उसकी मा वो सोसता है कि मैं जब मा को बताऊंगा तो मा मुझे डाटेगी लेकिन मा ऐसा नहीं करती है क्योंकि उसकी जो छोटी बेहनती उसकी अकाल म्रत्य हो जाती है और उसके साथ में खेलने वाला कोई भी नहीं था अपपो के साथ में तो ये कहानी ये बताया गया है कि इसमें कि किस तरह से हमारा ध्यान जब हम स्कूल से घर निकलते हैं तो कोई वस्तू को देखकर हमारी ध्यान और आकरशित हो जाता है तो हमको पहले हमारे पेरेंट्स को सब सही सही बताना चाहिए कि हमने या उनसे अपन को मदद मांगनी चाहिए और अपने मन से हमको कभी भी इस तरह से कोई कार नहीं करना चाहिए जिस तरह से अपने किया था तो बच्चों ये कहाने से हमको यही शिक्षा मिलती है कि हम कोई भी कारे करें तो सबसे पहले हमारे अपने बड़ों की पेरेंट्स की अपने घर में बड़े भाई भेने उनकी पर्मिशन लेना हमको बहुत ही आवश्य होता है तो इसके question answer आपको PDF फाइल में मैंने डाल दिय गए हैं और आगे के chapter अपन अगली कक्षा में continue करेंगे धन्यवाद